देवल एक बेटी ऐसी होती है जो पिता को स्वर्ग पहुचा सकती है एक बेटी ही ऐसी होती है जो पिता को चोरानवे तरह के नरक में डाल सकती है जिस पिता के घर में बेटी का जनम होता है जिस घर में बेटी जनम लेती है वो बेटी कि अपने पिता को कन्यादान का मुखा आवश्च दे कन्यादाने के साथ धान होता है कि माता और पिता चोरान वे नरक में न पड़कर सीधे बेकुंठा में चले जाते हैं के वले कन्यादान करने पर केवले कन्यादान करने पर और जिस पिता की बेटी अपने पिता को कन्यादान का मुखा नहीं देती और जो उसके मन में आता है कि नहीं मैं तो पढ़ती थी मैं एजुकेटे मैंने तो इतनी पढ़ाई करी मैंने तो कोई ऐसे ही मैं अच्छी नौकरी करती हूँ तब मैं उसको जादा चाहती हूँ और मैं पिता के अनुसार शादी नहीं करूँगी मैं तो उससे करूँगी